आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। साधना जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये जो वीडियो है ये बड़ा एक अलग टॉपिक पे है ये। और पहले तो मैं इस टॉप इसकी जो टॉपिक ये है इसका कि NADI Rahasya, Anant Lokon Mein Pravesh, Parkaya Pravesh, Sukshm Pravesh Dvar. तो ये जानकारी इस प्रकार की है जो कि कहना चाहिए कि बहुत ही उच्च कोटि की जानकारी है, लेकिन ये, ये समझ लें इसके ये, ये जो जान ये जो कार्य जो करते हैं इन नाड़ियों के पूरे पूरे जो रहस्य होंगे उन सच्चे योगी जो बन गए होंगे उनको मालूम होते हैं। मैं वीडियो जो बना रहा हूँ ये विशेष रूप से साधकों के लिए बना रहा हूँ जो कि गृहस्थ साधक हैं और साधना कर रहे हैं। जो सच्चे योगी बन गए उनके लिए मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ यहाँ पे। सच्चे योगी को उनको उनके बनाने की वीडियो बनाने की थोड़ी ज़रूरत है उनको। वो जो करेंगे वो अपने आप करते रहेंगे। उनको जो स्थिति आएगी, उनकी जो भी सच्चे योगी के बाद जो उनकी स्थितियाँ आती हैं उनकी सिद्ध बनते हैं, फिर उसके बाद अपना मुनि होते हुए ऋषि की तरफ में जाते हैं यदि उनकी इच्छा हुई। ये वीडियोज़ मेरे बने हुए हैं जो प्लेलिस्ट में मिलेंगे आपको, सच्चे योगी वाले प्लेलिस्ट में मिलेंगे। लेकिन ये जानकारी क्यों मालूम है, मालूम होना हमको चाहिए, ये भी मैं आपको अभी स्पष्ट करूंगा। मतलब वो वाली बात है कि अगर कोई पहली दूसरी तीसरी क्लास में भी अभी पास नहीं हुआ है और उसको हम कह दें कि तुम पीएचडी की सारी बातें उसको समझाने लग जाएं तो उसके किस बात का उपयोग होगा उसका। उसी तरह समझना चाहिए कि इस जानकारी का कितना हमारे लिए उपयोग है। यानी एक साधक जो गृहस्थ साधक अपने घर में Sadhana कर रहा है और इस प्रकार से कर रहा है कि अपने जीवन की समस्याओं को सॉल्व करते हुए और उनको उसके बाद आगे बढ़ते हुए अपने जीवन में आगे बढ़े जिस, जिससे उसको जीवन संतुष्टि मिले। यदि उसकी तरफ मोक्ष की तरफ जाने का उसका मार्ग है या कहना चाहिए उसकी इच्छा है तो वो जा, जा भी सकता है वो, ये सब बातें रहेंगी। तो उस उद्देश्य से ये जानकारी भी कहाँ पे हमारे लिए उपयोगी है ये भी मैं इसमें बताऊंगा आपको, इसलिए पूरा वीडियो देखने का प्रयास करें। क्योंकि आज के समय में मैंने कई वीडियोज़ में मैं लगातार बता रहा हूँ कि कोई भी इंफॉर्मेशन कहीं से भी मिले उसको हमेशा जो है कुछ ना कुछ इस पॉइंट से ज़रूर देखना चाहिए कि समय के अनुसार में आज के समय में हमको सही जानकारी मिलना भी बहुत दुर्लभ है और उसमें से भटकने के चांस बहुत ज़्यादा हैं। इसके लिए मैंने जो वीडियोज़ मैंने बनाए हुए हैं 227 नंबर का कली बाधा असुर असुर वाली प्लेस देखिएगा, 195 नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण पुण्य स्वभाव के भक्षण कर लेते हैं, और जो है 236 नंबर का सहसा विश्वास नहीं करना चाहिए और इससे जो है अनिष्ट का प्रवेश होता है। 223 नंबर का अनिष्ट और शुभ का प्रवेश किन कारणों से होता है उसके बारे में बताएं। और प्लेलिस्ट में मैंने खतरे और डेंजरस ट्रैप्स के नाम से प्लेलिस्ट है, उसको जरूर देखिएगा। उसमें बहुत सारे वीडियोज़ ऐसे हैं जिनके बारे में केवल जानकारी मात्र भी यदि हो जाए Sadhana न भी हो रही, जानकारी मात्र भी हो जाए तो भी इतना समझ में आ जाएगा कि इतनी सारी गलतियाँ होती हैं आज के समय में हो रही हैं और इनसे हमको बचना है, तो भी बहुत सारे गड्ढों में जाने से बचा जा सकता है। क्योंकि ये ट्रैप्स इस प्रकार के, कोई एक बार अगर फंस गया इसमें तो सालों नष्ट हो सकता है, और अगर ज़्यादा अच्छा भाग्य नहीं रहा तो समझ लीजिए कि पूरा पूरा जीवन भी नष्ट हो सकता है। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, ये खतरे डेंजर्स ट्रैप्स वाली, उसको ज़रूर देखने का प्रयास करें। तो उसी उसी कड़ी के अंदर में ये जो NADI Rahasya की चीज़ें हैं, ये मैंने अभी आपको बताया कि ये सब बातें जो हैं, जो पूर्ण रूप से जो नाड़ियों के बारे में जानकारी होगी वो किसी सच्चे योगी को ही होगी, जिसकी पूर्ण रूप से कुंडली जागृत हो चुकी होगी, वो इस बात को पूरी तौर से समझ सकता है। ये अभी मैं आपको जो जानकारी दे रहा हूँ उससे आपको और स्पष्ट बात हो जाएगी। एक तो ये समझें कि जैसे कि जब कुंडली जागरण हो जाता है, यानी कि परमहंस की स्थिति आ गई, उसके आगे की स्थिति होती है सिद्ध की। तो बहुत सारे जो सब लोग जो हैं, जितने परमहंस हैं सारे के सारे सिद्ध बन जाएं, ये भी कोई आवश्यक नहीं है, उनकी इच्छा पे भी निर्भर करेगा और उनके प्रयत्न पे भी निर्भर करेगा। लेकिन जो व्यक्ति सिद्ध बन गया वही पूर्ण रूप से जो है नाड़ियों के बारे में पूरी जानकारी उसके पास होगी, और वही Anant Lokon Mein Pravesh का अधिकारी भी होगा, उसको मालूम भी होगा, वही Parkaya भी प्रवेश ठीक से कर पाएगा, उसके बारे में पूरी जानकारी होगी, उसको सारी जानकारी ये होगी कि Sukshm Pravesh Dvar क्या होते हैं। तो इस बात से तो एक तो निष्कर्ष क्लियर निकलता है कि NADI Rahasya की बातें जितनी भी हैं उन सारी बातों में किसी भी जो उसमें केवल उत्सुकता के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी यदि मिल भी रही हो तो उससे उससे अधिक जानने का प्रयास नहीं करना चाहिए। मैं आपको इतनी जानकारी इस वीडियो में दे रहा हूँ कि जो कि एक सफिशेंट है, एक साधक जो भी ये है उसको मालूम होनी चाहिए इतनी ये होती क्या चीज़ है, बस। इससे ज़्यादा NADI Rahasya में जानने का प्रयास नहीं करना चाहिए, क्योंकि मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसमें आप देखेंगे महाशक्ति रहस्य दो सौ चौवन नंबर का है और दो सौ पच्चीस नंबर का मंत्र देवता देखिएगा, और एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी नंबर के नव मुंडी आसन रहस्य। ये जो बातें हैं ये हैं, ये बातें इसलिए मैं बता रहा हूँ कि अगर नवमुंडी आसन रहस्य वाले वीडियो देखे होंगे और ये बाकी जो मैंने वीडियो बताया, महाशक्ति रहस्य वाला वीडियो बताया, मंत्र देवता वाला वीडियो बताया, ये अगर देखे होंगे तो ये समझ में आ जाएगी कि कितने सारे स्तर होते हैं जिनको एक योगी को भेदना पड़ता है, जो भविष्य में योगी बनेगा। जो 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 सच्चे योगी हैं, जो पूर्ण पूर्ण रूप से पुनर्जागरण हो गया, वो सारे चीज़ों का भेदन कर चुके होंगे। पंचमुंडी आसन वाला भी वीडियो देखिएगा आप, एक सौ पच, उसका नंबर मुझे याद नहीं है, लेकिन एक सौ पचहत्तर नंबर है, हाँ, उसको उसको देखने का प्रयास करिएगा। तो उतना स्तर भेदने के बाद में भी और भी स्तर होते हैं। ये जो यात्रा में लगे हुए हैं, जो पूर्ण रूप से योगी बन गए हैं, वो उन वो पाँच पाँच यानी पंचमुंडी आसन के स्तर पर पहुंच चुके होंगे।
अब फिर उसके आगे की भी और यात्राएं होती हैं, उसमें उस यात्रा में करते हुए नौमुंडी आसन में जितने भी स्तर दिए हुए हैं वो सारे भेदन करते हुए तब जाके पूर्ण सिद्ध की स्थिति आती है। उसके आगे की स्थिति भी जो जब माँ चाहेंगी उसके आगे वो मुनि और ऋषि तक ले जाती हैं, ये उनकी इच्छा पर निर्भर है। और जो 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 साधक है जो कि इस स्थिति तक पहुंच गया है उसकी इच्छा पे भी निर्भर करेगा। दोनों एक बात, ये बात को समझना चाहिए। बाकी जितने भी लोग हैं, जो लोग इन स्थिति तक नहीं पहुंचे हैं वो सब भविष्य में योगी बन सकते हैं। वो भविष्य के योगी कहना चाहिए, आज के समय में नहीं है। तो जब वो आज के समय में नहीं है तो उनको NADI Rahasya का कोई ज्ञान होगा भी नहीं। NADI Rahasya कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि ये किसी को भी समझा दिया जाए, कहीं से भी किसी पुस्तक से पढ़ लीजिए या कोई आप कहीं से सुन लीजिए, NADI Rahasya का ज्ञान हो जाएगा। योग के विषय जो भी होते हैं वैसे भी जो होता है वो जो पूर्ण रूप से यानी सच्चे योगी होते हैं, यानी सच्चे गुरु ही, सच्चे योगी सच्चे गुरु बनते हैं, वो अपने सच्चे शिष्य को ही बता सकते हैं यदि वो बताना चाहें तो। ये सबकी पात्रता नहीं होती, ये एक विशेष रूप से समझ लेना चाहिए। इसलिए इस तरीके की जानकारी में डूबने का कोई वजह नहीं है कि इसमें जाने का कोई प्रयत्न नहीं करना चाहिए कि NADI Rahasya की सारी जानकारी इकट्ठी करो। मैंने बताया हुआ है कि एक अपूर्ण गुरु वाली प्लेस देखिएगा तीन सौ छः तीन सौ आठ, जो कि अभी अपूर्ण हैं और गुरु बनने का प्रयास कर रहे हैं, वो किस प्रकार से वो उनके पास में यदि कोई साधक जाएगा वो भटक सकता है। उसी कड़ी में ये बात समझिएगा कि NADI Rahasya की जानकारी स्वयं में या किसी के द्वारा जानने का कोई प्रयास नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए, अभी मैं आपको जब तथ्य दूंगा आपको बात सुनने समझ में आ जाएगी। वो तथ्य जो बताऊंगा वो तथ्य जो है कि जो सच्चे योगी बन गए हैं और उनको सिद्ध की श्रेणी में पहुंच रहे हैं, यानी नेक्स्ट स्टेज में पहुंच रहे हैं, और वो जो है उनको इस बात का पूरा पूरा ज्ञान होता है। तो क्या है, पहले तो बेसिक जानकारी इसको समझना चाहिए, बस केवल इन्फॉर्मेशन के लिए समझना चाहिए। इसमें इससे और अधिक इसमें अनुसंधान करने की ज़रूरत नहीं है, ना इसमें जाना है, क्योंकि बिगिनिंग में संभव ही नहीं है बिना कुंडली जागरण के NADI Rahasya की बातों को पूर्ण रूप से समझना और इसमें जाना। तो ये इसलिए भी आवश्यक है जानकारी, और इतनी बात मैंने इसलिए बताया और वीडियो बनाने का भी एक कारण ये भी है कि साधकों के सामने एक बेंचमार्क भी रहे कि वो जाने ये होता क्या है, उसी के द्वारा यदि जो है कोई भी कहीं भी कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है, चाहे पुस्तक में मिले या कोई कहीं और कहीं से मिले, कोई कहीं सुन रहा हो, तो वो उससे वो एक चीज़ निष्कर्ष निकाल ले कि ये जो जानकारी मिल रही है ये प्रामाणिक नहीं हो सकती, क्योंकि जो बताने वाला है वो वो उसकी स्थिति यदि कुंडली जागरण वाली नहीं है, वो सच्चा योगी नहीं है, तब तक वो नहीं बताएगा, वो बता ही नहीं सकता उस बात को पूरी। और जो सच्चा योगी है वो बताएगा नहीं। ये मैंने सच्चे योगी वाली प्लेस में बताया कि वो अपने आप को प्रकट ही नहीं करते।
तो अब ये चर्चा का विषय दूसरा हो जाएगा कि किसको कब सच्चे, कौन किसकी कुंडली जागरण होगा और किसको सच्चे योगी के जो होंगे उस उस लेवल के उसको गुरु मिलेंगे। वो बातें इस वीडियो का विषय नहीं है। तो मैं आपको NADI Rahasya की कुछ बातें बता रहा हूँ और इसमें Anant Lokon Mein Pravesh, Parkaya Pravesh और Sukshm Pravesh Dvar के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। एक तो जान लें कि जो ज़्यादातर लोगों को ये जो भी कहीं से कोई इन्फॉर्मेशन नाड़ियों के बारे में मिलती है उनको मिलता है बहत्तर हज़ार नाड़ियों का उनको वर्णन इत्यादि मिलता है। लेकिन वास्तव में जो है अनंत, ये जो है अनंत है, ये जो है, और लोग ये भी समझते हैं कि ये केवल हमारे जो शरीर है इसी में ही नाड़ियों ही का जो है वो है, इसके बाहर कुछ भी नहीं है। नाड़ियाँ जो है हमारे जीव शरीर में जो जिनके बारे में जो, जो कुछ बेसिक टर्म्स हैं वो सबको जो भी थोड़ा बहुत रुचि रखते होंगे योग के विषयों में उनको इड़ा पिंगला सुषुम्ना के बारे में जानकारी होगी और इन्हीं से जुड़ी हुई नाड़ियों की जानकारी होगी बस। लेकिन इसमें इसके अलावा भी ये नाड़ियाँ इस देह के अपने जो शरीर है इसके बाहर भी पूरे विश्व में व्याप्त होती हैं और जब तक इनको इनके बारे में जानकारी नहीं मिलेगी तब तक दूसरे लोकों में जाया ही नहीं जा सकता। यानी कि इम्पोर्टेंट बात है, इस इंफॉर्मेशन से ये फिल्टर आउट किया जा सकता है कि कोई कहे कि मैं इस लोक में घूम आया हूँ, उस लोक में घूम आया हूँ, तो उसको बिना NADI Rahasya के बारे में जानकारी नहीं हो जा सकता वो। और वो नाड़ी के बारे में जान, जानकारी होने के लिए उसका कुंडली जागरण होना चाहिए। तो यदि ऐसा है तो उसका कुंडली जागरण है, या फिर अगर कुंडली जागरण नहीं है तो वो बात सत्य नहीं है। एक बात को इन्फॉर्मेशन यहाँ से फिल्टर आउट कर लेनी चाहिए। तो ये कि इसमें जो है ये जब भी कभी भी किसी भी जगह जाया जाएगा, अपने शरीर को छोड़ के कहीं भी जाया जाएगा, दूसरे के शरीर में भी जाया जाएगा, किसी लोक में भी जाया जाएगा, तो नाड़ियों के द्वारा ही जाया जाएगा। और शरीर से निकलने के लिए कभी भी दूसरे के शरीर में जाने के लिए भी नाड़ी का रूट जो होगा, यानी कोई रास्ता तो होगा, उसी के द्वारा ही जाएगा, उसको आप रास्ता समझ लीजिए। लेकिन ये इतनी सूक्ष्म होती हैं कि ये जिसको कहते हैं कि ये जैसे सूर्य की किरणें होती हैं उस तरीके से समझ लीजिए इसको। और जब ये इस पूरी, जब तक इसका पूर्ण ज्ञान नहीं होगा नाड़ियों का, तब तक कोई भी वायुगमन नहीं कर सकता। एक इम्पॉर्टेंट बात है कि हवा में जो आपने कभी किसी ने सुना हो कि वे योगी लोग या वायु में विच-, जो गमन करते हैं, वायु गमन करते हैं, तो उनका मतलब उनको NADI Rahasya के बारे में पूरी पूरी जानकारी है। और ये जो है एक बात और भी समझ लेनी चाहिए कि इनके जो है जितना भी मतलब पूरा विश्व इनसे व्याप्त है, यानी कि जो हमारा एटमॉस्फेयर भी होगा, यानी शरीर के बाहर का जो भी, जो भी आप खाली जगह देख रहे होंगे, जिसको वायुमंडल कह लीजिए या जो भी स्थान आप कह लीजिए, स्पेस कह लीजिए, वहाँ पे सब जगह में ये नाड़ियों का जाल बिछा हुआ है। और ये नाड़ियाँ जो होती हैं ये बहुत ही, मैंने बताया, ये सूर्य की जो किरणें हैं उसकी तरह से बिल्कुल सूक्ष्म होती हैं। और ये ही बात और भी एक समझनी चाहिए कि इनसे केवल प्राण नहीं में, में बह रहा होता है, प्राण को ही नहीं ले जाती हैं ये, प्राण को भी ले जाती हैं, मन को भी ले जाती हैं।
आनंद को भी ले जाती हैं। ये इनकी नाड़ियों की प्रॉपर्टीज़ होती है ये। जो जो व्यक्ति, जो योगी, सच्चा योगी की बात बोल रहा हूँ, जो जिस स्तर पे होगा वो उस चीज़ की, चीज़ को ट्रांसमिट कर सकता है या उस प्रकार की नाड़ी से वो जा सकता है। जैसे कि जो मन, जो नाड़ियाँ जो कि मन को ले जाती होंगी, तो आप कल्पना करिए कि जो ऋषि लोग होते हैं, मेरा वीडियो देखिएगा जो कि किसी सच्चे योगी वाले प्लेस में मिलेंगे आपको, सच्चे सच्चे योगी, फिर उसके बाद सिद्ध नाथ मुनि ऋषि वाले मिलेंगे। इस जो ऋषि है वो तो अपने जैसे कि पलक झपता झपकाते हुए अपना इतने समय में ही वो समझ लीजिए एक ब्रह्मांड से दूसरे ब्रह्मांड तक जा सकते हैं। तो ये केवल सोचने मात्र से, यानी कि वो जो उनकी जो जो मन वाली जो नाड़ियाँ होंगी विश्व में पूरी व्याप्त होंगी, पूरी सृष्टि में व्याप्त होंगी। विश्व तो नहीं करना चाहिए, सृष्टि करना चाहिए। इसके लिए आप नमुंडी वाले विशेष रूप से वीडियोज़ मेरे देखिएगा एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी कि कितने स्तर होते हैं। ब्रह्मांड शब्द तो सबसे छोटा माना जाता है, उसके आगे कितने सारे स्तर हैं वो मैंने बताया उसमें। तो वो सब में व्याप्त होती हैं वो, तो उन उसके कारण जो होते हैं ऋषि जो होते हैं अपने किसी भी जहाँ भी उनको जाना होता है, लोग तो बहुत छोटी बात हो गई, वो उनके लिए तो ब्रह्मांड में भी किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना होता है, तो वो केवल सोचने मात्र से, यानी मन में जो मन वाली जो नाड़ी होगी उसके द्वारा वो गमन करते हुए वहाँ पहुँच जाते हैं। ये बात है। जो जितने भी अगर आप यहाँ पे हम Parkaya Pravesh की बात करें, अगर ये तो मैंने आपको बताई लोकों में जाने की बात हो गई, एक ब्रह्मांड से दूसरे ब्रह्मांड में जाने वाली बात हो गई, इसके लिए पूरा पूरा ज्ञान जो जिसको होगा वही जा सकता है। और ये डिपेंड करेगा कि माता की इच्छा क्या है, उस जो सच्चे योगी बन गए और सच्चे योगी की भी क्या इच्छा है, ये दोनों बातों पर निर्भर करेगा कि उसको इस नाड़ी का पूरा पूरा ज्ञान मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये तो समझ लीजिए कि जो ऋषि के लेवल पे लोग होंगे तो उनको पूरा पूरा ज्ञान होगा इस बात का। एक तो ये बात हुई। अब जब जैसे कि अब मैं अपने कहते हूँ कि अपने संसार की हम बात करें, अगर Parkaya Pravesh की बात करें कि एक जो भी है योगी अगर चाहता है कि सच्चा योगी चाहता है कि हम अपने जो है अपने जो है दूसरे शरीर में जाएं, मान लीजिए कि उसको देह सिद्धि नहीं मिली हो और वो सोचता है कि नहीं अभी हमको थोड़ा दिन हमने कुछ और कार्य करने की उसके मन में इच्छा हो रही हो और उसको देह सिद्धि नहीं मिली, यानी उसका जो देहपात हो जाएगा, नहीं मृत्यु हो जाएगी, उसकी देह जो है वो समाप्त हो जाएगी। तो उसको नवीन देह लेने के लिए फिर ये थोड़ी करेगा कि वो जन्म लेगा जाके फिर से बड़ा होगा, फिर जाके फिर वो Sadhana करते हुए आगे जाएगा, वो वो स्थिति उसकी नहीं होती है। वो इस स्थिति में पहुंच चुका होता है कि वो जो है अपना जो शरीर छोड़ा अगर, तो उसने दूसरा शरीर जो भी उस समय जिसकी जिसकी मृत्यु हुई होगी और बहुत पुराना शरीर नहीं होगा वो, यानी कि जितना अभी जल्दी डेथ हुई है उस वाले शरीर को वो ढूंढेगा और उसको अगर लगा कि हाँ इसमें मैं जा सकता हूँ तो उस शरीर को में वो प्रवेश कर सकता है। वो उसकी इच्छा पे ऊपर होगा कि वो वो करता है कि नहीं करता वो। अब ये जो है, एक तो बात होगी कि अगर मान लीजिए कि पुराना शरीर हो गया और उसको लगता है कि नहीं शरीर में मुझे जाना चाहिए, तो योगी की क्षमता पर निर्भर करेगा कि वो उस शरीर में अगर वो चाहता है तो उस शरीर को ठीक भी कर सकता है। वो उसकी जो जैसे देह गल गई हो मृत्यु के बाद, तो उसको भी ठीक करके, उसको भी शोधित करके उसमें भी जा सकता है उसमें। और वो कितने दिन रहेगा वहाँ पे, कितने दिन रहेगा ये उसकी मर्जी है योगी की, क्या कार्य करना है उसको अपना, कितने समय वहाँ पे उसको रहना है उसको, इसके बारे में नहीं, थोड़े समय में भी रह सकते हैं, ज़्यादा समय के भी रह सकते हैं। ये उस योगी की, यानी जो सच्चा योगी है उसकी बात पे, उसके मन पे निर्भर करेगा ये। अब ये एक चीज़ है कि <clears throat> मान लीजिए कि वो जो जो सच्चा योगी है वो चाहता है किसी व्यक्ति को ठीक करना, यानी पर काया प्रवेश यदि कर रहा है। एक तो मैंने बताया मृत्यु में के बाद कोई शरीर मिला उसको, उसने अपनी जो नई देह के लिए उसने यह परकाया प्रवेश किया। दूसरा, मानसिक रूप से वो परकाया प्रवेश तब भी कर सकता है जब वो मान लीजिए कि कोई वो रोगी हो, उसको ठीक करना चाहता हो, या हो कोई ऐसा उसका जो जिसको शिष्य का है, या समझे कि कोई बहुत ही ऊंचे दर्जे का जो भी साधक हो और उसकी वो मदद करना चाहता हो और उसके उसके शरीर में भी वो प्रवेश करके उसको दिव्य ज्ञान भी दे सकता है, लेकिन वो आंशिक रूप से होता है। आंशिक रूप का मतलब ये होगा कि जो एंट्री करेगा वो जब जो भी कहना चाहिए, जो उसका लक्ष्य जो भी होगा, जिस शरीर को वो लक्ष्य करेगा उस शरीर में जब एंट्री करेगा तो उसमें थोड़ा समय के लिए बस जाएगा वो, और वो रोग की निवृत्ति करेगा या दिव्य ज्ञान देना होगा वो अपना वो वहाँ पे करेगा वो। उसके लिए उसको जो होता है अपने जो अपने अपना जो शरीर है, ये उसका जो अपना जो चित्त है, और वहाँ से वो वो जो होगा चित्त से जो जिस शरीर में उसको प्रवेश करना होगा, जो कि जीवित मनुष्य होगा, उस चाहे रोगी के रूप में होगा या उसके शिष्य के रूप में होगा, उस उससे वो एक अपना एक नाड़ी का पाथ ढूंढेगा। वो ढूंढेगा क्या, पहले तो वो सोचेगा कि मेरे इस चित्त से जो है जो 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 उसका टारगेट जहाँ पे उसको जाना है, जो लक्ष्य है, उसका जो चित्त है उससे वो अपने आप को कनेक्ट कर लेगा वो, और फिर उससे अपने आप जो है स्वतः करना चाहिए उसको एक नाड़ियाँ जो है परिलक्षित होने लग जाएंगी, दिखने लग जाएंगी, यानी रूट समझ में आ जाएगा ये रूट है, इससे हमको जाना है। तो उसका जो सूक्ष्म शरीर है, जो जो चित्त है कहना चाहिए, उसको लिंग शरीर कहते हैं, उससे वो जो है जो है वो ट्रैवल करता हुआ उस नाड़ी के द्वारा में उस जो जीवित व्यक्ति है, जो रोगी के रूप में है या उसके शिष्य के रूप में, उसके शरीर में प्रवेश करेगा।
अब वो शरीर में प्रवेश होने के बहुत सारे द्वार हो सकते हैं। ये ध्यान रखें कि हर पर्पस का द्वार अलग होगा, यानी कि अगर कोई व्यक्ति जो रोगी होगा उसके लिए द्वार अलग होगा एंट्री का ले, और जो शिष्य होगा उसका द्वार अलग होगा। जैसे कि मान लीजिए कि शरीर में कोई भी दर्द हो रहा हो किसी को या कोई भी परेशानी हो रही हो, जिस जो भी रोग है उसके कारण से वो अपना कोई द्वार ढूंढता हुआ और उसके फिर जो रोगी के चित्त से वो अपने आप को कनेक्ट करेगा और कनेक्ट करने के बाद उसकी सारी पीड़ा इत्यादि जो है वो अपने आप को अनुभव करेगा, फिर वापस निकल के अपने शरीर में आ जाएगा। और वहाँ पे जो भी उसके रोगी के पास में जो भी जो उसके चित्त में जो भी परेशानी होगी, जो भी पर जिसकी वजह से वो भोग रहा होगा, कष्ट भोग रहा होगा, वो सारे के सारे अपने पास साथ ले आएगा और उसको अपने शरीर में आके वो उसको नष्ट कर देगा अपनी योग क्रिया के द्वारा, और योगी स्वस्थ, जो रोगी है वो स्वस्थ हो जाएगा। ये तो एक बात हुई। शिष्य के लिए क्या करेगा? शिष्य के लिए जो अगर वो जो भी रास्ता देगा दिव्य ज्ञान के लिए, उसको क्या करेगा वो अप, अपने मस्तक से जो है, और अपने मस्तक से और शिष्य के जो अंदर में जाने के लिए वो शिष्य के मस्तक के से ही जाएगा, वो नहीं थर्ड आई से ही जाएगा। और वहाँ से जाके फिर वो वापस जो है फिर नीचे आके हृदय में आएगा। हृदय में आने के बाद फिर वापस जो है वो जो अपने जो शिष्य के मस्तक पे जाएगा और फिर वहाँ से वापस जो होगा अपने शरीर में आके अपने मस्तक से होते हुए फिर ब्रह्मरंध्र तक चला जाएगा। ये वो जो उसका एक बेसिक जो पाथ होता है नाड़ी का, वो इस प्रकार से वो ढूंढेगा। जो सच्चे योगी हैं वो ढूंढेंगे और उसके बाद वो इस तरीके से करते हुए वापस शिष्य का अपना कल्याण करने के लिए ये करेंगे। और उस, इस प्रक्रिया में जब वो वापस आएंगे तो वो जब तक एंट्री करेंगे तो उस बीच में क्या करेंगे, शिष्य के चित्त में जो भी जो उनको ज्ञान इत्यादि देना होगा या शिष्य की जो पीड़ा इत्यादि होगी, कोई ऐसी बाधा होगी जो अपने आप से सॉल्व ही नहीं कर पा रहा होगा, उसको सॉल्व कर देंगे। वो दोष अपने पास ला के उसको नष्ट कर देंगे और उसको जो भी ज्ञान इत्यादि देना होगा वो भी वहाँ पे बीज बो के चले आएंगे। ये बात हो रही है सच्चे गुरु की। सच्चे गुरु मतलब जो सच्चे योगी हैं, जो कि गुरु की श्रेणी में पहुंच गए हैं और वो दिव्य माँ की आज्ञा से बने हैं सच्चे गुरु। सच्चे गुरु ये नहीं है कि किसी ने सच्चा योगी हो गया वो सच्चा गुरु भी बन जाएगा। मान लीजिए सच्चा योगी है, उसको मन ही नहीं है सच्चा गुरु बनने का, मतलब गुरु बनने की इच्छा ही नहीं है, तो उसको दिव्य माँ हो सकता है उसको आज्ञा ना दे, लेकिन दिव्य माँ ही एक कहना चाहिए कि वो उन्हीं की बिना आज्ञा के कोई सच्चा गुरु बन नहीं सकता। ये सब बातें अगर आप और डिटेल में देखना चाहेंगे तो गुरु के लिए बहुत जो प्लेलिस्ट है गुरु, सच्चे गुरु के बारे में, उनके बारे में आपको मिलेगी, जिसमें द्वंद्वातीत के बारे में जानकारी मिलेगी, गुणातीत के बारे में जानकारी मिलेगी और बहुत सारी और भी जानकारी मिलेंगी। इसके अलावा 306 या 308 नंबर के वीडियो देखिएगा जिसमें अपूर्ण गुरु क्या होते हैं उसके बारे में भी जानकारी मिलेगी।
तो ये सब बातें जो मैंने आपको बताई, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ये हमको समझना चाहिए कि जो किस प्रकार की नाड़ियों के रहस्य क्या होते हैं, अनंत लोकों में प्रवेश कैसे होता है, Parkaya Pravesh कैसे होता है, Sukshm Pravesh Dvar क्या होते हैं। और वो हम बस हमको जानकारी मात्र रख के और हमको इस जानकारी के द्वारा हमको फिल्टर आउट कर लेना चाहिए कि जो भी इंफॉर्मेशन हमको मिल रही है NADI Rahasya के रूप में वो कितनी सही है और कितनी सही नहीं है। और विशेष रूप से इस बात को समझ में आ जाना चाहिए कि हमको नाड़ियों रहस्य के बारे में बहुत ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। दिव्य माँ की Sadhana करी जाए, जो कि माँ शक्ति रहस्य वाले वीडियो देखेगा दो सौ चौवन नंबर का, तो उससे भी जब जैसे जैसे जागृति होगी, शक्ति आएगी, तो वो उस तरफ से कुंडली जागरण की तरफ ले जाएंगे और तब ये सब ज्ञान के उच्च आयाम कहना चाहिए वो खुलने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है और उसके लिए एलिजिबिलिटी क्रिएट होती है। बिना एलिजिबिलिटी क्रिएट क्रिएट हुए कुछ चीज़ें मिलती नहीं है। ये बात को विशेष रूप से साधकों को ध्यान में रखना चाहिए। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।